नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। शिक्षकों के nilamban में खेल BSA को पड़ेगा भारी। जैसा कि आप जानते हैं, पहले nilamban एक ऐसी प्रक्रिया बन गई थी जिसमें BSA पूर्णतः एक तरीके से पैसा लेकर शिक्षकों को उनकी मनचाही जगह दिया करते थे। अगर आप लोग इस बारे में जानते होंगे तो आप लोग समझ गए होंगे, लेकिन नहीं जानते होंगे तो चौंक रहे होंगे कि nilamban से मनचाही नियुक्ति कैसे मिल जाएगी। तो पहले खबर पढ़ लेते हैं, फिर इस पर बात ज़रूर करेंगे। परिषदीय स्कूलों में पढ़ा रहे शिक्षकों के nilamban में खेल करना बेसिक शिक्षा अधिकारियों को भारी पड़ेगा। जानबूझकर ग्रहण माफ़ करिएगा, प्रकरण लिखा है। प्रकरण को फंसाने और शिक्षकों को बेवजह कार्यालय में दौड़ाने के मामले में स्कूली शिक्षा महानिदेशालय ने सख्त नाराज़गी जताई है। पिछले एक साल में 1015 शिक्षकों को विभिन्न कारणों से निलंबित किया गया है। अभी तक इसमें से 145 प्रकरण को निलंबित रखा गया है। मामला निरस्त न होने से शिक्षक परेशान हैं। परिषदीय स्कूलों के जिन 1015 शिक्षकों को निलंबित किया गया था, उसमें से तीन सौ पंचानवे शिक्षकों को जांच कमेटी ने बिना सजा के बहाल किया, यानी उनके खिलाफ दर्ज शिकायत सही नहीं पाई गई। वहीं तीन सौ अट्ठावन शिक्षकों को लघु दंड दिया गया। इन्हें चेतावनी नोटिस के साथ साथ दूसरे विद्यालय में स्थानांतरित कर दिया गया। वहीं 117 शिक्षकों को दीर्घ दंड दिया गया और इसमें तीन वेतन वृद्धि तक रोके जाने का प्राविधान है। फिलहाल 145 शिक्षकों के प्रकरण अभी लंबित हैं। छः महीने अगर कोई शिक्षक निलंबित रहता है तो उसके मूल वेतन में से 50 प्रतिशत वेतन काट कर दिया जाता है। अगर छः माह से अधिक nilamban की अवधि है तो 75 प्रतिशत तक वेतन काट कर दिया जाता है। फिलहाल महानिदेशक स्कूल शिक्षा कंचन वर्मा की ओर से सभी जिलों के बेसिक शिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी कर लंबित प्रकरणों के निरस्तीकरण में हो रही देरी पर नाराजगी जताई है। उन्हें चेतावनी दी है कि अगर जल्द मामलों को निरस्तीकरण न हुआ तो उनकी जवाबदेही तय की जाएगी। उधर उत्तर प्रदेश बीटीसी शिक्षक संघ के अध्यक्ष अनिल यादव कहते हैं कि निलंबित शिक्षकों की जांच पारदर्शी ढंग से करने की व्यवस्था हो ताकि उनको शोषण, उनका शोषण रोका जा सके। तो इस वक्त स्थिति बदल चुकी है। पहले क्या होता था उस पर बता लेते हैं, क्योंकि बहुत से लोग नहीं जानते होंगे। पहले एक प्रक्रिया ये बनी थी कि जब भी कोई शिक्षक अपने विद्यालय को बदलना चाह रहा था तो वो जानबूझ के किसी प्रकरण में अपने आप को फंसाकर निलंबित हो जाते थे। और nilamban के बाद पहले ये सिस्टम था कि उसका विद्यालय बदलने का प्रोसेस होता था। तो BSA मन चाहे विद्यालय में पैसा लेकर उस शिक्षक को वहाँ पर नई नियुक्ति प्रदान कर दिया जाती थी। तो उसका बिना किसी शासनादेश, स्थानांतरण के जो शासनादेश आते हैं या फिर जो ट्रांसफर्स के फॉर्म, ऐसा बिना उसके वो अपना सेटिंग करके अपने मनचाहे विद्यालय में पहुंच जाया करते थे। लेकिन सिस्टम बदला गया। अब नियम बना दिए गए हैं कि छः महीने के अंदर तुरंत उसको भाई निस्तारण करना है जो मैटर है। फिर भी बहुत से मैटर ऐसे होते हैं जो चलते रहते हैं। तो कंचन वर्मा <clears throat> शिक्षा महानिदेशक, उन्होंने इस पर नाराज़गी जताई है।
और कहा है कि कोई भी मैटर छः महीने से ऊपर ना जाए। छः महीने के भीतर जो निलंबन की प्रक्रिया है उस पर जो भी जांच होनी है, जो कमेटी बैठानी है या जो भी प्रोसेस होना है उसको जल्द से जल्द पूरा किया जाए। शिक्षकों के साथ शोषण ना हो, जो अगर दंड लायक है उसको दंड मिले, लेकिन अगर कोई गलत तरीके से निलंबित हुआ है जिसके खिलाफ कोई प्रोसेस नहीं बनता है, कोई मामला नहीं बनता है, तो उसको दोषी करार ना देते हुए निर्दोष करार दीजिए और उसको उसकी नौकरी पर वापस भेजिए और इज्जत के साथ उसका वेतन उसको वापस करिए और उसको नौकरी करने दीजिए। तो बहुत अच्छा निर्देश है महानिदेशक जी का। इस तरह से शिक्षकों का जो एक शोषण होता रहा है, क्योंकि बेसिक शिक्षा परिषद के जितने भी विद्यालय हैं वहाँ पर शिक्षकों के साथ शोषण पहले से होता आ रहा है और उसमें हालांकि कमी हुई है, लेकिन फ़िलहाल जो कुछ ऐसे अधिकारी हैं जो कभी मानने वाले नहीं और ना मानेंगे, तो उनके लिए ये बहुत ज़रूरी आदेश था। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।